हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Nani ka garden में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे अपराजिता की बेल के बारे में बात करूंगी कि हमें उसकी केयर कैसे करनी चाहिए। और आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए, मेरी अपराजिता की बेल है। मेरे पास दो हैं अपराज अपराजिता की बेल और दोनों में जो है नीले कलर के फूल आते हैं और इनको जो है ना मैंने सीड से ही उगाया है। और जो ये हमारी अपराजिता की बेल है, इसको हम बटरफ्लाई पी के नाम से भी जानते हैं। और जो इसके फूल है ना, वो बहुत ही पवित्र माने जाते हैं। पूजा पाठ में इनका इस्तेमाल होता है। इस बेल को घर में लगाना ना बहुत ही शुभ माना जाता है। और जो इसकी बेल है, इस बेल को लोग मुख्य द्वार की द्वार पर लगाना भी पसंद करते हैं। और नीले और सफ़ेद रंग में पाई जाती है। बीजों से आसानी से ग्रो हो जाती है, कटिंग से भी ग्रो हो जाती है, लेकिन बीज से जो है ना अच्छा रिजल्ट मिलता है। जो ये हमारी अपराजिता की बेल है, इन्हीं में मटर जैसी फलियां लगती हैं, उन्हीं में सीड्स होते हैं, उन्हीं से जो है हम इसको उगा सकते हैं। और जो ये हमारी अपराजिता की बेल है, ये गर्मी के मौसम में बिल्कुल हरी भरी रहती है और फ्लावरिंग भी इसमें बहुत ज़्यादा होती है और सर्दियों में इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है। और जो इसके फूल है ना, बहुत ही सुंदर लगते हैं देखने में। और जो इसके फूल हैं, इनमें कोई भी महक नहीं आती है। बात करते हैं हम अब इस पौधे के लिए मिट्टी की, कि इस पौधे को हमें किस तरह की मिट्टी में लगाना चाहिए। तो मैंने जो है ना इसमें फोर्टी परसेंट मैंने इसमें गार्डन सोइल ली है, थर्टी परसेंट जो है मैंने इसमें रेत ली है और थर्टी परसेंट जो है मैंने इसमें गोबर की खाद ली है। इस तरह की मिट्टी में जो है मैंने अपनी अपराजिता की बेल को लगा रखा है। और देखिए कितनी अच्छी इसकी ग्रोथ हो रही है और फ्लावरिंग भी इसमें काफ़ी अच्छी हो रही है। और बात करें अब हम इस बेल के लिए पानी की, तो इस पौधे के लिए जो है ना हमें और वाटरिंग बिल्कुल भी हमें नहीं करनी है। जब इसकी गमले की मिट्टी आपको सूखी लगे तभी आप में पानी डालना है। मिट्टी में नमी रखनी है, लेकिन और वाटरिंग नहीं करनी है। और बात करते हैं इस पौधे के लिए धूप की, तो इस पौधे को धूप पसंद है। पाँच छः घंटे की धूप इस पौधे को मिलनी चाहिए। जितनी अच्छी धूप इस पौधे को मिलेगी उतनी ही अच्छी इसमें फ्लावरिंग होगी, ग्रोथ होगी। तो इस पौधे को ऐसी जगह लगाइए जहाँ पे इसको कम से कम पाँच छः घंटे की धूप मिले। और बात करते हैं इस पौधे के लिए फर्टिलाइज़र की, तो मैं इसमें महीने में एक बार गोबर की खाद डालती हूँ। और जो हम केलों के छिलकों से फर्टिलाइज़र तैयार करते हैं, वो लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं इसमें डालती हूँ। और केले के जो छिलके होते हैं, हम उसको बारीक बारीक काट के भी इसमें डाल सकते हैं। केले के छिलकों को सुखा के भी हम इसमें डाल सकते हैं। उससे इस पौधे में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है और ग्रोथ भी होती है। जो भी तरीका आपको आसान लगे उस तरीके से आप इसमें डाल सकते हो।
और आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye.